नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे टमाटर में लगने वाली मकड़ी मतलब mites की। इसका रोकथाम आप कैसे करें, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो दोस्तों, मकड़ी बहुत ही सूक्ष्म, जिसे रेड माइट और भी कई प्रकार की मकड़ी होती है जो फसल को ख़राब करती है। यह मकड़ी अत्यंत सूक्ष्म होने के कारण यह नग्न आंखों से अच्छे से नहीं दिखती। यह मकड़ी माइक्रोस्कोप से ही दिखती है। लाल मकड़ी जो काफ़ी सूक्ष्म रूप के होते हैं, ये पत्तियों पर बहुत अधिक संख्या में रहते हैं और पत्तियों के संरचना तंत्र को प्रभावित करते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप पत्तियों का रंग पीला हो जाता है और पौधे में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया लगभग बंद हो जाती है, जिसके कारण पौधे में फल लगना बंद हो जाता है। आपको यह मकड़ी टमाटर के पत्तों के पीछे देखने को मिलेगा। आप मकड़ी को देखने के लिए पत्ती को पलटकर सूर्य की दिशा में रखें तो आपको यह रेड माइट अच्छे से दिखेगी। अब बात करेंगे इसके लक्षण। टमाटर में मकड़ी नुमा लाल घुन। अगर आपके फसल में रेड Mites का प्रकोप है तो आप देखेंगे कि फसल का हरापन गायब हो रहा है, जिससे पत्तों का ऊपरी भाग पीले रंग जैसा दिखाई देता है। बाद में पत्ता मुड़कर पूरी तरह से सूख जाता है, जिससे पैदावार पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। यह कीट गर्म आर्द्र जलवायु में सक्रिय हो जाता है। दोस्तों, अब देखेंगे कि यह Mites आता कब है। दोस्तों, वातावरण जब प्लेन होता है तो Mites नहीं आता। मौसम जब इधर उधर चेंज होता रहता है तो ही Mites आती है। उमस में ज़्यादा Mites लगने के चांस रहते हैं। दोस्तों, अब हम इसके रोकथाम के उपाय के बारे में बात करेंगे। इसके लिए रसायन आता है जो मिटिगेट प्रोपोनाजाइट जो 50% रहता है, और आता है जूमेट और बोर्नियो। यह उसके सभी मतलब तीनों जनरेशन को ख़त्म कर देती है। ये बोर्नियो को आप चिपको के साथ ही पौधे पर स्प्रे करें और आप अपने खेतों में नमी बनाए रखें। नमी नहीं रहेगा तो मकड़ी का प्रकोप और भी बढ़ सकता है, तो आप इसका ध्यान ज़रूर रखें। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको और कुछ पूछनी हो तो आप COMMENT करके ज़रूर पूछ सकते हैं। धन्यवाद।